Class ninth chapter name algebraic manipulation और इसकी रिव्यू एक्सरसाइज सिक्स को हम सॉल्व करेंगे, जिसका पहला क्वेश्चन है जी कि चूज़ the correct answer, यानी कि हर क्वेश्चन के साथ चार जो हैं वो पॉसिबल आंसर बताए गए हैं, हमें एक को पिक करना है। H C F of P cube Q minus P times Q cube and P power five into Q power two minus P square times Q power five is. इन दोनों का हमें जो है वो एच सी एफ बताना है। एच सी एफ कहते हैं हाईएस्ट कॉमन फैक्टर को, यानी कि एक ऐसा फैक्टर जो कि एक ही वक्त में इन दोनों का कॉमन डिवाइज़र हो, यानी दोनों से डिवाइड करने के बाद रिमाइंडर ज़ीरो आए। और हाईएस्ट का मतलब यह है कि उससे बड़ा कोई डिवाइज़र नहीं होना चाहिए इन दोनों का कॉमन, ठीक है। तो इसके लिए अब हम इसको सॉल्व करते हैं, जैसे कि लिखा हुआ है पी क्यूब क्यू और माइनस पी क्यू क्यूब। अब अगर इसके हम फैक्टर्स बनाएं तो देखिए हमें पता चल रहा है कि जो पहली टर्म है उसमें पी के थ्री फैक्टर हैं और क्यू का वन है, जबकि सेकंड टर्म में पी का वन फैक्टर है और क्यू के थ्री हैं। यानी कम अज़ कम हम एक एक जो है और ज़्यादा से ज़्यादा भी अगर आप देखें तो इससे ज़्यादा हम जो है इन दोनों में से कॉमन फैक्टर नहीं ले सकते, यानी पी का मैक्सिमम एक फैक्टर दोनों में से कॉमन आ सकता है और क्यू का भी एक फैक्टर दोनों में से कॉमन आ सकता है। जब आप कॉमन ले लेंगे तो पी क्यूब को जब आप पी से डिवाइड करेंगे तो पी स्क्वायर रह जाएगा और क्यू को क्यू से डिवाइड करेंगे तो यहाँ पर वन आ जाएगा, जो कि मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी है। इसी तरह यहाँ पे माइनस का साइन, आप माइनस का साइन पुट करेंगे। इसके बाद जब आप पी को पी से डिवाइड करेंगे वन आ जाएगा और क्यू क्यूब को क्यू से डिवाइड करेंगे तो क्यू स्क्वायर आ जाएगा। तो यहाँ तक हमारे पास जो है इसका आंसर आ रहा है। और इसको अगर हम फर्दर फैक्टराइज करें तो ये पी क्यू इंटू यहाँ पर फार्मूला यूज़ किया जा सकता है P square minus Q square का, जो कि P minus Q into P plus Q है, ठीक है। ये हमने यहाँ पर लिख दिया। अब जो दूसरा एक्सप्रेशन है उसको अगर हम यहाँ पे नोट करें तो वो है P power five Q square minus P power two और क्यू पावर फाइव। अब अगर आप इसमें देखें तो आप इधर से देखें तो पी के फाइव फैक्टर हैं और यहाँ पे पी के टू फैक्टर, यानी सेकंड टर्म में पी के टू फैक्टर हैं। तो आप मैक्सिमम जो है इन दोनों में से पी के दो फैक्टर कॉमन ले सकते हैं। इसी तरह यहाँ पे अगर आप देखें फर्स्ट टर्म में क्यू के टू फैक्टर हैं और सेकंड टर्म में क्यू के फाइव फैक्टर हैं, तो आप क्यू के भी दो फैक्टर मैक्सिमम कॉमन ले सकते हैं। अब जो पहली टर्म है उसमें पी के फाइव फैक्टर में से जब आप टू फैक्टर कॉमन ले लेंगे, यानी कि पी की पावर फाइव को पी की पावर टू से डिवाइड करेंगे तो पी की पावर थ्री रह जाएगी, यानी फाइव माइनस टू थ्री रह जाएगी और क्यू स्क्वायर क्यू स्क्वायर से जब डिवाइड होगा तो वन आ जाएगा और वन किसी भी नंबर से मल्टीप्लाई हो वही नंबर दोबारा आ जाता है। इसके बाद माइनस का साइन है। अब पी स्क्वायर को जब आप पी स्क्वायर से डिवाइड करेंगे वन आ जाएगा One multiply by Q power five Q power five आ जाएगा। क्यू पावर फाइव को जब आप क्यू स्क्वायर से डिवाइड करेंगे, क्योंकि आपने क्यू स्क्वायर भी कॉमन लिया तो यहाँ पर क्यू क्यूब रह जाएगा। अब आप देखें यहाँ पर एक फार्मूला यूज़ हो सकता है, इसको आप लिख सकते हैं P Q into P Q, ठीक है, मतलब चूँकि दोनों का स्क्वायर था तो हम इसको टू टाइम्स लिख सकते हैं दोनों को प्रोडक्ट फॉर्म में भी, और इसको हम लिख सकते हैं P minus Q into P square plus P Q plus P Q plus Q square. अब आप ये देखें कि चूँकि हमें एच सी एफ चाहिए था, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर चाहिए था, तो इन दोनों में जो कॉमन फैक्टर है, ऐसा फैक्टर जो कि एक ही वक्त में दोनों में मौजूद है, वो एक तो पी क्यू है, ये आप देख सकते हैं दोनों में मौजूद है पी क्यू, और इसके अलावा जो पी माइनस क्यू है ये इसमें भी मौजूद है फैक्टर फॉर्म में और इसमें भी मौजूद है पी माइनस क्यू, यानी कि P Q times P minus Q जो है इसका एच सी एफ होगा, बाकी फैक्टर कॉमन नहीं आ रहे हैं। तो अब ऑप्शन जो अगर हम देखते हैं जिसमें कि P Q into P minus Q लिखा हुआ बी ऑप्शन है, तो हम यहाँ पर बी ऑप्शन को जो है वो मार्क कर देंगे। इसके बाद जो नेक्स्ट एमसीक्यू आ रहा है उसे सॉल्व करते हैं। सेकंड अगर आप देखें एमसीक्यू तो इसमें लिखा हुआ है कि HCF of five x square y square and twenty x cube y cube is. अब हमने ये चीज़ देखनी है कि इनका एच सी एफ क्या होगा। तो five x square y square को अगर आप फैक्टराइज करते हैं तो फाइव एक प्राइम नंबर है एज इट इज़ रहेगा, और एक्स के दो फैक्टर हैं और वाई के भी दो फैक्टर, आप इन्हें इस तरह लिख सकते हैं। इसके बाद जो सेकंड एक्सप्रेशन है वो है twenty x cube y cube. अब आप अगर इसके फैक्टर बनाते हैं तो ट्वेंटी के फैक्टर में एक तो आएगा टू, फिर टू आएगा और फिर फाइव आएगा, क्योंकि फोर फाइव ज़ार ट्वेंटी होते हैं। और एक्स के थ्री फैक्टर आएंगे और वाई के भी तीन फैक्टर आएंगे। अब हम ये देख रहे हैं कि इनमें जो कॉमन फैक्टर है, हाईएस्ट कॉमन, यानी कि जो मैक्सिमम हम इसमें से कॉमन ले सकते हैं, एक तो फाइव को ले सकते हैं, ये फाइव दोनों में कॉमन है, ठीक है, यहाँ पे आएगा। इसके अलावा एक्स स्क्वायर इसमें भी है, एक्स के दो फैक्टर इसमें भी है, इसमें भी हैं, तो आप एक्स के दो फैक्टर कॉमन भी ले सकते हैं और वाई के भी दो फैक्टर इसमें भी हैं और इसमें भी हैं, तो वाई स्क्वायर भी कॉमन ले सकते हैं। यानी कि five x square y square जो है वो इसका आंसर है जो कि ए ऑप्शन में लिखा हुआ है, इसलिए ये हमारा बेस्ट ऑप्शन होगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं, थर्ड। इसमें इस तरह से है कि एच सी एफ फाइंड करना है हमें एक्स माइनस टू का और x square plus x minus six का। तो इसमें x माइनस टू जो है इस तो इसको तो हम एज इट इज़ ही रहने देंगे, यानी कि इसके अगर फैक्टराइज भी करें तो वन कॉमन आ सकता है, वन हर नंबर का फैक्टर है, इसको आप one into x minus two लिख सकते हैं। जबकि जो दूसरा एक्सप्रेशन है उसमें x square plus x minus six लिखा हुआ है, अगर आप इसको फैक्टराइज करना चाहें तो इसकी पहली और आखिरी टर्म का जो प्रोडक्ट बनता है वो बनता है माइनस सिक्स एक्स स्क्वायर। अब माइनस सिक्स सिक्स जो है इसके अगर आप फैक्टर्स देखें तो एक तो बनता है वन और सिक्स और एक बनते हैं इसके फैक्टर टू और थ्री।
अब हम ये देख रहे हैं कि यहाँ पर सब्ट्रैक्शन का साइन है, यानी अगर माइनस का साइन है तो इन्हें सब्ट्रैक्ट करने से क्या आंसर आना चाहिए, वन। तो अगर आप थ्री में से टू को सब्ट्रैक्ट करते हैं तो आप देख रहे हैं कि ये वन भी आता है, इसलिए हम इसको यूँ अरेंज करेंगे। देखेंगे x square bigger value positive आएगी क्योंकि प्लस एक्स चाहिए, स्मॉलर वैल्यू नेगेटिव आएगी और माइनस सिक्स। अब आप देखें पहली दो टर्म में से आप क्या कॉमन ले सकते हैं, एक्स को, तो यहाँ पे आ जाएगा एक्स प्लस थ्री, और नेक्स्ट टू टू टर्म में उनमें से आप माइनस टू कॉमन ले सकते हैं, इधर क्या आ जाएगा एक्स प्लस थ्री। अब आप एक्स प्लस थ्री जो है इन दोनों में से कॉमन ले सकते हैं, तो एक्स प्लस थ्री को जब कॉमन लेंगे तो फर्स्ट टर्म में रह जाएगा एक्स और सेकंड टर्म में आ जाएगा फैक्टर माइनस टू। तो x plus three x minus two ये इसके फैक्टर बन गए हैं। और पहले एक्सप्रेशन में एक्स माइनस टू लिखा हुआ था, इसमें भी एक्स माइनस टू है, यानी ये ऐसे फैक्टर हैं जो दोनों के कॉमन फैक्टर हैं, इस वजह से हम कहेंगे जो इनका एच सी एफ है वो एक्स माइनस टू है। तो यहाँ पर एक्स माइनस टू जो ऑप्शन नंबर सी में लिखा हुआ है इसे हम मार्क कर देंगे, ये हमारा बेस्ट ऑप्शन है। इसके बाद नेक्स्ट जो क्वेश्चन आ रहा है इसको अगर आप देखें फोर्थ को, तो इसमें इस तरह से है कि एच सी एफ फाइंड करना है हमें a cube plus b cube का and a square minus a b plus b square का। तो a cube plus b cube का जो आ, अगर आप देखें फैक्टराइज करें तो इसमें इसके फैक्टर बनते हैं a plus b into a square minus a b plus b square, ये हमने फार्मूला यूज़ किया है। जबकि जो दूसरा एक्सप्रेशन है a square minus a b plus b square, ये एज इट इज़ रहेगा, इसको हम मज़ीद फैक्टराइज नहीं कर सकते, तो या अगर फैक्टराइज करेंगे भी तो वन इसका फैक्टर बन सकता है। तो हमने देखा कि इन दोनों जो हैं एक्सप्रेशन, इनके कॉमन फैक्टर में ये वाला जो फैक्टर है जो कि x square minus a b plus b square है वो कॉमन है और यही इनका एच सी एफ भी है। इस वजह से हम अपने ऑप्शन में ढूंढेंगे कि जो ये वाला आंसर लिखा हुआ है ये कौन से ऑप्शन में लिखा हुआ है। ये लिखा हुआ है जी बी ऑप्शन में, तो ऑप्शन नंबर बी को मैं मार्क कर दूंगा। इससे ये हमारा क्वेश्चन सॉल्व हो गया। इससे इसके बाद जो नेक्स्ट आ रहा है पार्ट नंबर फाइव, इसमें भी एच सी एफ फाइंड करना है x square minus five x plus six का और x square minus x minus six का। अब इसके लिए हमें इसकी वर्किंग करनी होगी। X square minus five x plus six जो है इसके अगर आप फैक्टर बनाते हैं तो इसमें जो पहली और लास्ट टर्म का प्रोडक्ट है वो सिक्स एक्स स्क्वायर आता है, और इसका अगर रफ वर्क करें तो हम देख रहे हैं कि सिक्स के दो फैक्टर बन सकते हैं, यानी एक वन और सिक्स हैं, और इसको हम टू और थ्री के प्रोडक्ट फॉर्म में भी लिख सकते हैं। अब हमें चूंकि यहाँ पे प्लस का साइन नज़र आ रहा है और यहाँ पे माइनस फाइव लिखा हुआ है, इसका मतलब है कि हमें इन दोनों को ऐड करने से फाइव मिलना चाहिए जो कि टू और थ्री का सम है, इसलिए हम इन दोनों के साथ एक तो नेगेटिव साइन पुट करेंगे, माइनस टू माइनस थ्री या minus three x minus two x लिख देंगे और प्लस सिक्स। अब आप देखें अगर इनको ऐड करें तो माइनस फाइव एक्स आएगा और मल्टीप्लाई करें तो नेगेटिव इंटू नेगेटिव पॉजिटिव और थ्री टू ज़ार सिक्स और x into x x square आ जाता है, जो कि पहली और आखिरी टर्म का प्रोडक्ट है।
अब आप पहली दो टर्म में से x कॉमन ले सकते हैं और यहाँ से आपके पास x के दो फैक्टर हैं, एक कॉमन आ जाएगा, यहाँ पर x के x और थ्री है फैक्टर, तो x कैंसिल हो जाएगा और थ्री आ जाएगा। यहाँ से आप माइनस टू कॉमन ले सकते हैं और जब आप माइनस टू एक्स को टू से डिवाइड करेंगे x आ जाएगा पॉजिटिव साइन के साथ, और प्लस सिक्स को माइनस टू से डिवाइड करेंगे तो माइनस थ्री आ जाएगा। अब x माइनस थ्री को कॉमन ले लें तो within bracket x minus two आ जाएगा। ये इस तरीके से फैक्टराइज हो गया। अब जो नेक्स्ट दूसरा एक्सप्रेशन है वो है x square minus x minus six. अब अगर इसमें भी देखें आप तो इसके भी फर्स्ट और लास्ट टर्म का प्रोडक्ट जो है वो माइनस सिक्स एक्स स्क्वायर आता है, और इसमें भी इसके जो यही दो फैक्टर हैं, मतलब वन और सिक्स बन सकते हैं या टू और थ्री। अब हम यहाँ पे ये देख रहे हैं कि यहाँ सब माइनस का साइन है, इसका मतलब हम इन्हें इन्हें ऐड नहीं करेंगे, हम इन्हें सब्ट्रैक्ट करेंगे और आंसर आना चाहिए माइनस वन एक्स, जो कि थ्री, अगर टू, टू में से थ्री को माइनस करें तो माइनस वन आता है, इसलिए हम इसको यूँ अरेंज करेंगे, हम लिखेंगे एक्स स्क्वायर माइनस या प्लस, चलें अगर पहले लिखना चाहते हैं तो प्लस टू एक्स और minus three x, bigger value minus की होगी और स्मॉलर जो होगी पॉजिटिव होगी। अब इन दोनों में से आप अगर देखें पहली दो टर्म में से x कॉमन ले सकते हैं तो within bracket x plus two आएगा, और इन दोनों टर्म में से आप माइनस टू कॉमन लेंगे तो सॉरी माइनस थ्री कॉमन लेंगे क्योंकि थ्री लिखा हुआ है, तो यहाँ पर within bracket x plus two आ जाएगा, चूँकि नेगेटिव जब नेगेटिव से डिवाइड होता है तो पॉजिटिव साइन आता है। तो इस तरीके से ये अगर हम देखें तो ये x प्लस टू एक फैक्टर और एक x माइनस थ्री आ रहा है। अब अब देखो तो इन दोनों में जो कॉमन फैक्टर है x माइनस थ्री इसका भी फैक्टर है, x माइनस थ्री इसका भी फैक्टर है, इसका एक फैक्टर x माइनस टू है, इसका x प्लस टू है, यानी कि एच सी एफ जो है वो तो हाईएस्ट कॉमन फैक्टर को कहते हैं, जो कि इस केस में सिर्फ और सिर्फ x माइनस थ्री आ रहा है, जो कि ए ऑप्शन में लिखा हुआ है, इसलिए हम ए ऑप्शन को जो है वो मार्क कर देंगे। ये हमारा बेस्ट आंसर है, बेस्ट ऑप्शन है। इसके बाद नेक्स्ट पार्ट है जी पार्ट नंबर सिक्स के H C F of A square minus B square and A cube minus B cube is. हमें इनका एच सी एफ फाइंड करना है। इसके लिए आप A square minus B square जो है इसके अगर फैक्टर बनाते हैं तो इसके दो फैक्टर बनेंगे, एक ए माइनस बी और एक ए प्लस बी बनेगा। जबकि जो A cube minus B cube है अगर आप इसके फैक्टर बनाते हैं तो इसमें एक फैक्टर बनेगा ए माइनस बी और एक बन जाएगा, फार्मूला यूज़ कर रहा हूँ मैं, A square plus A B और प्लस बी स्क्वायर। अब आप देखो कि इसमें जो एच सी एफ है, एच सी एफ वो फैक्टर है जो दोनों में कॉमन फैक्टर है, वो है ए माइनस बी, जो कि दोनों का फैक्टर है, इसलिए हम यहाँ ये कहेंगे कि जो ए माइनस बी है ये हमारा फैक्टर है, कॉमन, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, इससे ज़्यादा मैं कॉमन नहीं लिख सकता फैक्टर के तौर पे। तो ये जो ए ऑप्शन है ये हमारा बेस्ट ऑप्शन होगा।
नेक्स्ट पार्ट है सेवन्थ, इसमें भी एच सी एफ फाइंड करना है हमें, और इसमें हमें तीन एक्सप्रेशन दिए गए हैं। एक है x square plus three x plus two, एक है x square plus four x plus three और एक है x square plus five x plus four. अब इसमें हम इनको फैक्टराइज करते हैं। सबसे पहले वाले एक्सप्रेशन को फैक्टराइज करते हैं। इसमें लिखा हुआ है x square plus three x plus two, तो इसमें भी मिड टर्म ब्रेक करेंगे हम। पहली और लास्ट टर्म का प्रोडक्ट बनता है टू एक्स स्क्वायर, और जो मिडल में टर्म लिखी हुई है अगर, अगर टू के फैक्टर देखें तो वन और टू बनते हैं, और इनको ऐड करने से थ्री बनता है, यानी कि यहाँ पर हम थ्री को ब्रेक करेंगे थ्री एक्स को, और इसे लिखेंगे एक्स प्लस टू एक्स और प्लस टू जो ये कांस्टेंट है, ये लास्ट वाली टर्म ये एज इट इज़। अब आप देखें इन दोनों को ऐड करने से वापस थ्री एक्स आएगा और वन एक्स को टू एक्स से मल्टीप्लाई करें तो टू एक्स स्क्वायर आता है, जो कि पहली और आखिरी टर्म का प्रोडक्ट है। अब आप इन दोनों में से पहली दो टर्म में से एक्स कॉमन ले सकते हैं, यहाँ पे within bracket x plus one आएगा, और इन दोनों टर्म में से आप प्लस टू कॉमन ले सकते हैं, यहाँ भी एक्स प्लस वन आएगा। और अब आप इसे मज़ीद जो एक्स प्लस वन कॉमन ले सकते हैं और यहाँ पे एक्स प्लस टू आएगा, ठीक है, और ये इस तरीके से इसके फैक्टर्स बन गए हैं। अब जैसे नेक्स्ट पार्ट है, सॉरी नेक्स्ट जो एक्सप्रेशन है, अगर हम उसको देखें, ये है x square plus four x plus three, तो देखें पहली और आखिरी टर्म का प्रोडक्ट बनता है थ्री एक्स स्क्वायर, जो कि एक प्राइम नंबर है थ्री, और थ्री के फैक्टर वन और थ्री बनेंगे। तो हम इसको अगर देखें तो यूँ लिख सकते हैं, फोर एक्स को हम लिखेंगे एक्स प्लस थ्री एक्स। देखें अगर ऐड करूँगा वन एक्स में थ्री एक्स तो फोर आएगा, फोर एक्स आएगा, और अगर मल्टीप्लाई करता हूँ तो x into three x, three x square आएगा, जो कि पहली और आखिरी टर्म का प्रोडक्ट है। अब आप पहली दो टर्म में से एक्स कॉमन ले सकते हैं, within bracket x plus one आएगा, और थर्ड और फोर्थ टर्म में से आप थ्री कॉमन ले सकते हैं, within bracket x plus one आएगा। अब आप देखें मज़ीद इसमें कि एक्स प्लस वन जो है इन दोनों का कॉमन फैक्टर है, आप कॉमन ले सकते हैं एक्स प्लस वन को, तो पहली टर्म का एक्स फैक्टर और सेकंड टर्म का थ्री जो फैक्टर है ये एक ऐड होके एक और फैक्टर बन जाएंगे एक्स प्लस थ्री। तो इसी तरीके से ये फैक्टराइज हो गया। अब इससे जो नेक्स्ट एक और एक्सप्रेशन हमें बताया हुआ है उसके अगर हम फैक्टर्स देख लें, जो है x square plus five x plus four, तो इसके अगर फैक्टर देखें तो ये बनते हैं, इसमें फोर के फैक्टर्स को अगर आप देखें तो इसको वन इंटू फोर भी लिखा जा सकता है, यानी कि one x plus four x, और वन मल्टीप्लाई बाय फोर फोर होता है, और वन प्लस फोर जो है फाइव होता है, जो कि हमारी मिडल, मिडल टर्म है, ठीक है। अब आप पहली टर्म, पहली मतलब दो टर्म से आप x कॉमन ले सकते हैं, within bracket x plus one आएगा, और लास्ट टू जो टर्म है इन दोनों में से आप फोर कॉमन ले सकते हैं, within bracket x plus one आएगा। अब आप देख सकते हैं कि इसमें x प्लस वन दोनों का फैक्टर है, आप x प्लस वन कॉमन लेंगे, पहली टर्म में से x, सेकंड टर्म में से फोर आएगा, तो ये एक और एक्सप्रेशन बनता है x प्लस फोर, जो कि एक फैक्टर है x प्लस फोर किसका, x प्लस वन और x प्लस फोर, इन दोनों इसके फैक्टर हैं इस गिवन एक्सप्रेशन के x square plus five x plus four के। अब हमने ये बात नोट की कि इनमें जो हाईएस्ट कॉमन फैक्टर है, यानी ऐसा फैक्टर जो तीनों में हमें नज़र आ रहा है, वो एक्स प्लस वन है, इसमें भी है, इसमें भी है और इसमें भी है। बाकी फैक्टर अगर आप देखें तो वो मुख्तलिफ हैं। तो यहाँ पर जो एच सी एफ होगा वो हो जाएगा एक्स प्लस वन। तो एक्स प्लस वन जो है वो ऑप्शन नंबर ए में लिखा हुआ है, हम इस ऑप्शन को जो है वो मार्क कर देंगे, ये हमारा बेस्ट ऑप्शन होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है जी, पार्ट नंबर एट है, एलसीएम फाइंड करना है फिफ्टीन एक्स स्क्वायर का, फोर्टी फाइव एक्स वाई का and thirty x Y Z का। तो इसके लिए आप एलसीएम का फार्मूला जानते हैं कि एलसीएम जो होता है वो कॉमन फैक्टर्स और नॉन या अनकॉमन जो फैक्टर्स होते हैं उनके प्रोडक्ट का नाम है, ठीक है। अब उनके प्रोडक्ट को हम कहते हैं एलसीएम। जैसे अब फिफ्टीन एक्स स्क्वायर है तो इसके अगर आप फैक्टर बनाएंगे तो थ्री इंटू फाइव यानी इसके प्राइम फैक्टर बन गए और एक्स दो दफ़ा लिख देंगे हम, ठीक है। और इसी तरीके से अगर आप फोर्टी फाइव एक्स वाई को लिखते हैं, फोर्टी फाइव एक्स वाई को, तो इसके फैक्टर में बनेगा एक तो थ्री आएगा, फिर थ्री आएगा और फिर फाइव आएगा, चूँकि थ्री थ्री ज़ा नाइन और नाइन फाइव ज़ा फोर्टी फाइव होते हैं, और x y as it is. और जो लास्ट वाली है एक्सप्रेशन जो कि है थर्टी एक्स वाई जी, उसको हम लिख लेते हैं यहाँ पे। अब इसके फैक्टर में अगर आप देखें तो थ्री एक फैक्टर बनेगा, फिर देन टू बन जाएगा। अगर अरेंज करें तो पहले टू फिर थ्री और फिर उसके बाद फाइव, क्योंकि टू थ्री ज़ा सिक्स और सिक्स फाइव ज़ा थर्टी और x y z as it is. अब हम एक बात देख रहे हैं कि इनमें जो कॉमन फैक्टर्स हैं, ऐसे फैक्टर जो दोनों में या तीनों एक्सप्रेशंस में लिखे हुए हैं, एक तो थ्री ऐसा फैक्टर है जो इसमें भी है, इसमें भी है और इसमें भी है, ठीक है, हम थ्री लिख देते हैं। अच्छा फाइव अगर आप देखें इसमें भी है, इसमें भी है और इसमें भी है, ठीक है, हम फाइव भी लिख देते हैं, थ्री इंटू फाइव। अब हम ये देख रहे हैं कि जो x है वो इसमें भी है, इसमें भी है और इसमें भी है, x भी तीनों में कॉमन है, इसे भी हम लिख लेते हैं। वाई जो है, y इसमें भी है और इसमें भी है, ये भी कॉमन है, इसको भी हम लिख लेते हैं, y भी आ गया, ठीक है। अब ऐसे ये फैक्टर वो आ गए जो कि कॉमन आ रहे थे। अब हम वो फैक्टर ढूंढते हैं जो कॉमन नहीं आए, ठीक है। जैसे कि x जो है अब किसी में भी कॉमन नहीं है तो x आया, ठीक है। इसके बाद इसमें अगर आप देखें थ्री, तो थ्री अब कहीं से और हम इस जैसा थ्री कॉमन नहीं ले सकते, थ्री आ जाएगा। उसके बाद टू जो है वो भी कॉमन नहीं आ रहा किसी में भी, और ये जो z है वो भी किसी में कॉमन नहीं आ रहा। तो इनका प्रोडक्ट बनता है फिफ्टीन एक्स वाई, अगर इन दोनों को मल्टीप्लाई करें और एक्स वाई भी इनसे मल्टीप्लाई हो जाए, और ये टू थ्री ज़ा सिक्स, सिक्स और एक्स जी ये आ जाता है, ठीक है। अब आप जब फार्मूला यूज़ करते हैं और इसमें कॉमन और जो अनकॉमन फैक्टर उन्हें मल्टीप्लाई करते हैं, यानी फिफ्टीन एक्स वाई को आप मल्टीप्लाई करते हैं सिक्स एक्स जी से, तो फिफ्टीन को सिक्स से मल्टीप्लाई करें नाइन्टी आएगा, एक्स एक्स से मल्टीप्लाई होगा तो एक्स स्क्वायर आ जाएगा, वाई आएगा एंड जी आएगा। यानी जो ऑप्शन नंबर बी लिखा हुआ है वो हमारा यहाँ पे बेस्ट ऑप्शन है।
और हम इसे मार्क कर देंगे बी ऑप्शन को। अब जो इस क्वेश्चन नंबर वन के बाकी एमसीक्यूज़ हैं, यानी नाइन से लेके ऑनवर्ड जो है, वो मैं नेक्स्ट वीडियो में आपसे वन बाय वन डिस्कस करूँगा।